पहले बात ग्वालियर की, जहाँ कांग्रेस विधायक लाखन सिंह यादव ने दावा किया है। Madhya Pradesh में एक महीने में चुनाव हो सकते हैं। एक महीने Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव होगा, एक महीने रुकने की उन्होंने बात कही है। साथ ही कहा कि हम लोगों को कुछ सूत्रों से जानकारी मिल रही है, किसी से भी पूछो वह कांग्रेस में वापसी चाहता है। भीतरवार में कांग्रेस कार्यकर्ता सम्मेलन में यह बड़ा बयान कांग्रेस विधायक ने दिया है, जिसमें उन्होंने दावा तक कर दिया कि एक महीने के अंदर Madhya Pradesh में चुनाव हो सकते हैं। तो बता दें कि इस पूरे मामले में अब बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma ने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि लाखन सिंह ने वैसी ही घोषणा की है जैसे कमलनाथ एक महीने में मुख्यमंत्री बनने की करते थे।
महीने बिफोर Madhya Pradesh में विधानसभा का चुनाव होगा, ऐसा हम लोगों को कुछ सूत्रों से जानकारी मिल रही। तो हम सब लोगों को मिलकर, जैसा अभी हमारे साथियों ने बताया कि हमको सबको मिलकर कांग्रेस के लिए मजबूती के साथ काम करना है कि Madhya Pradesh में इस बार कांग्रेस प्रचंड बहुमत से चुनाव जीत कर आ रही है और सरकार Madhya Pradesh में कांग्रेस की बन रही है और मुख्यमंत्री कमलनाथ जी बनने जा रहे हैं।
या ये उनकी घोषणा है, जैसे कमलनाथ जी एक महीने मुख्यमंत्री बनते हैं वैसे वो चुनाव करा रहे हैं। या ये उनकी घोषणा है, जैसे कमलनाथ जी एक महीने मुख्यमंत्री बनते हैं वैसे वो चुनाव करा रहे हैं।
चलिए इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता उमेश लाइव जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। उमेश, जिस तरह से विधायक जी ने एक बड़ा बयान दिया है, अब उनके इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष का कहना है कि ये तो उसी प्रकार की घोषणा हो गई जैसी लाखन सिंह ने कही थी कि कमलनाथ एक महीने में मुख्यमंत्री बन, बन जाएंगे या बनने की वो लगातार बात करते थे जब कमलनाथ जब भी बयान देते थे। और इस तरह से अगर हम देखें लगातार ऐसे वार पलटवार तो जारी रहते हैं, लेकिन सरकार में दोबारा चुनाव होने की बात, कई लोगों के वापस कांग्रेस आने की बात, तमाम बातों पर कहीं ना कहीं सवाल भी खड़े होते हैं।
जी बिल्कुल, देखिए स्वांगी, मैं आपको बता दूं, आज भितरवार के जो विधायक है लाखन सिंह, वहां कांग्रेसों के कांग्रेसियों के साथ एक बैठक थी और उसमें बैठक में साफ तौर पर जो लाखन सिंह ने कहा कि एक माह के बाद Madhya Pradesh में एक बार फिर से विधानसभा चुनाव होने की संभावना जताई उन्होंने। और उन्होंने कहा कि सूत्रों से खबर मिली है कि कुछ जो बीजेपी के विधायक हैं वो कांग्रेस में शामिल होना चाह रहे हैं और बीजेपी एक बार एक बार कांग्रेस फिर चुनाव में आ, आएगी और इस बार कांग्रेस की प्रचंड बहुमत से 2023 में चुनाव जीतेगी, क्योंकि जो 2018 में जो विधायक कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए थे और एक बार जनता है उनसे काफी खफा है और इसको लेकर उनको 2023 में फायदा मिलेगा और जनता ऐसे जो विधायक जो चुनकर बीजेपी में गए थे उनको जरूर सबक सिखाएगी। इस तरह का बयान लगातार सामने आ रहा है। और मैं आपको बता दूं कि लगातार जो दो हज़ार तेईस के जो विधानसभा चुनाव की है सुगबुगाहट शुरू हो गई है। बीजेपी और दोनों ही पार्टियां अपने अपने जो कार्यकर्ता हैं उनसे मीटिंग कर रही हैं और लोगों को जोड़ने का प्रयास कर रही हैं। और ऐसा अगर इस समय ये बयान आया है तो कहीं ना कहीं लाखन सिंह को ये सूत्रों से हवाले से उन्होंने खबर दी है कि Madhya Pradesh में एक बार फिर चुनाव हो सकते हैं। लेकिन बीजेपी इसमें दूर नहीं रही और उन्होंने तंज कसा कि इस तरह की घोषणा भी कमलनाथ भी करते थे, जो हर बार कहते हैं कि एक महीने में कांग्रेस की सरकार आएगी मध्य प्रदेश में और मुख्यमंत्री कमलनाथ बनेंगे। इसी तरह की ये घोषणा लाखन सिंह ने की है और ये घोषणा है वो कांग्रेस है वो सपने देख रही है और इस तरह की घोषणा लगातार मध्य प्रदेश में कांग्रेस कई बार कर चुकी है। ऐसा कुछ नहीं है, जो मध्य प्रदेश में की जो जनता है वो बीजेपी के साथ है और लगातार बीजेपी विकास के कार्य कर रही है और उसी को लेकर लगातार जो बीजेपी के लीडर्स हैं वो लोगों के बीच में जा रहे हैं और काफी जो योजनाएं वो भी जो लोगों तक पहुंच रही है। तो यानी कोई बीजेपी को किसी तरह से कोई इस बयान से कोई लेना देना नहीं है।
बिल्कुल।
हालांकि ये कोरी घोषणा है और अब आप देख रहे हो लगातार जो शब्दों की मर्यादा है वो कहीं ना कहीं पार्टियां खोती हुई नजर आ रही हैं। और जो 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 लाखन सिंह है उन्होंने कांग्रेस को शेर और जो बीजेपी है उनको बकरे की तुलना की, यानी कहीं ना कहीं ये जो चुनाव जैसे जैसे नजदीक आते हैं जो नेता होते हैं वो शब्दों की मर्यादा भी कहीं ना कहीं भूलते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे लोगों पर काफी बुरा प्रभाव।
बिल्कुल उमेश, यानी ये कहा जाए, देखिए जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएंगे इस तरह की घोषणाएं और इस तरह के बयान और भी ज्यादा बढ़ जाएंगे, लेकिन कांग्रेस अपना पक्ष रख रही है। कांग्रेस का कहना है कि जल्दी चुनाव होंगे तो वो तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन बीजेपी मजबूती से चुनावी प्रचार में भी जुटी है और खुद प्रदेश अध्यक्ष ने इस बयान को भी इतने ज्यादा जोर देते हुए ये नहीं कहा कि ये बयान पर कुछ बातचीत उन्होंने की है, उन्होंने साफ कह दिया कि ये उसी प्रकार की घोषणा है जिस प्रकार की कुछ महीने पहले कमलनाथ भी करते थे।
एक महीने बिफोर मध्य प्रदेश में विधानसभा का चुनाव होगा, ऐसा हम लोगों को कुछ सूत्रों से जानकारी मिल रही। तो हम सब लोगों को मिलकर, जैसा अभी हमारे साथियों ने बताया कि हमको सबको मिलकर कांग्रेस के लिए मजबूती के साथ काम करना है कि मध्य प्रदेश में इस बार कांग्रेस प्रचंड बहुमत से चुनाव जीत कर आ रही है और सरकार मध्य प्रदेश में कांग्रेस की बन रही है और मुख्यमंत्री कमलनाथ जी बनने जा रहे हैं।
भैया ये उनकी घोषणा है, जैसे कमलनाथ जी एक महीने मुख्यमंत्री बनते हैं वैसे वो चुनाव करा रहे हैं।
चलिए।